दोस्तो आप मेंसे काफी सारे दोस्तों ने मुझसे सवाल पूछा था कि DB3 को हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि वो काम कर भी रहा या फिर नहीं तो आज आप इस वीडियो को देखते रही हैं और हम आपको बताएंगे कि आप DB3 को किस तरीके से टेस्ट कर सकते हैं नमस्कार दोस्तो वो 24 टेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो जैसा कि आप जानते ही है कि DB3 हमारी CFL और electronic चोक दोनों का काफ़ी important component है DB3 एक तरीके का linear diode होता है जो कि CFL circuit और electronic tubular choke दोनों में ही starter का काम करता है electronic choke और CFL circuit का जो भी initial oscillation start होता है वो DB3 की वजह से ही होता है यह DB3 काम कुछ इस तरीके से करता है कि जब भी voltage इसके terminal के across 32V से exceed कर जाती है तो यह conduction में आ जाता है यानि इसके दोनों terminal के across conduction start हो जाता है current flow होना start हो जाता है और जैसे यह voltage 32 से कम हो जाती है तो यह दुबारा से non conducting stage में आ जाता है जिसके वजह से आपकी tube light के अंदर initial oscillation start होता है और आपकी tube light glow करना शुरू कर देती है अकसर जब भी हम इस DB3 को अपने multimeter से check करते हैं तो यह कुछ भी नहीं बताता कोई भी conduction नहीं बताता तो इसको कैसे check किया जाए वो हम आपको बताते हैं सबसे पहरे तो आप यह जान लिजए कि DB3 कई तरीके के आते हैं most of the DB3 होते हैं वो कुछ इस तरीके के आते हैं जो काच की तरह के होते हैं यह लग रहा है यहाँ पर जहाँ पर D2 लिखा हुआ है वो DB3 है अगर मैं आपको रोचनी में करके दिखाऊं तो कुछ इस तरीके से हैं कुछ DB3 ब्लू कलर के भी आते हैं जैसे यह वाला है यह ब्लू कलर वाला DB3 इसके उपर लिखा भी रहता है DB3 और कुछ DB3 इस तरीके के डायोट की शेप में भी आते हैं इनकी कोई direction नहीं होती है आप इनको किसी भी direction में लगा सकते हैं अगर आपको replace करना है लेकिन इसको test कर से ही करना है वो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले तो आप एक multimeter ले लिए और उसे beep की जो अपनी setting है उसमें डाल दीजिए जैसे कि ये वाला मेरे पर से एक multimeter है मैं ऐसे beep की setting में डालने जा रहा हूँ ये देखिए मैं यहां से select कर लेता हूँ ये multimeter मैंने अभी कुछ दिन पहले ही खरीद है अगर आपने इस multimeter की unboxing नहीं देखी तो आप जाके हमारे channel पे इसकी unboxing देख सकते हैं तो मैंने इसको beep की setting में डाल दिया तो ये लिए चेक कर लेते हैं कि ये beep कर भी रहा है या नहीं तो हाँ ये beep कर रहा है तो सबसे पहले हमें क्या करना है इसके दोनों टर्मिनल के across multimeter की probe लगा के एक बार चेक करना है कि कहीं शॉट तो नहीं है तो देखें मझे वहाँ पर अभी भी zero load दिखा रहा है यानि ये short तो नहीं है अगर मैं ऐसे check करूँ तो देखें यहाँ पर ये दिखा रहा है conduction अगर मैं इसके दोनों टर्मिनल के across रखूँगा तो नहीं दिखाएगा क्योंकि ये जो prob होती है इसके अंदर जो voltage होती है वो डेड़ से लेके 3V के असपास इसमें पास होती है जो कि 32V से बहुत कम है इसलिए ये DB3 conduction में नहीं आता है तो इसे कंडक्शन में लाने के लिए हमें 32 वोल्ट से ज़्यादा इसमें वोल्टेज देनी पड़ी कि तब ही जाकर ये कंडक्शन में आएगा अगर ये short होता तो हमें दोनों टर्मिनल पर जैसे हम multimeter से प्रॉब लगाते हैं तो हमें beep की आवाद सुनाई देती जिससे हमें पता लग जाता कि ये short है और हमें इसको replace करना है लेकिन अभी क्योंकि हमें दोनों टर्मिनल पे लगाने के बावजूद भी हमें कोई बीप नहीं आरी तो हो सकता है कि ये open हो चुको विच मिन्स कि इसका जो junction है वो खराब हो गया और ये कोई भी conduction ना करें भली 32 voltage से ज़्यादा भी हम इसको voltage अप्लाई करें तो उसी चीज को चेक करने के लिए हमें इसके टर्मिनल के अक्रोस 32 volts से ज़्यादा voltage देनी पड़ेगी इसका सबसे जो easy तरीका है वो है हमारा mains हम उसी को use कर सकते हैं क्योंकि आपको पता ही उसमें 220 के आसपास 220 से लेके 200 के आसपास voltage आती है और उसी से हम इसको test कर सकते है त तो अभी फिलाल के लिए मैं यह circuit साइड में रखता हूं तो इसके लिए आपको क्या करना है आपको अपना mains plug ले लेना है या फिर mains जो भी आपके बस लाइन है वो ले लिजे मैंने यह वाली एक wire ली हुए है इसके आगे यह socket है इसके अंदर अभी 220 के आसपास voltage करें उसके बाद ही component चेक करना शुरू करें तो मैं एक यहाँ पर अपनी लगा देता हूं और एक दूसी तरफ लगा देता हूं तो अब अगर multimeter पर देखेंगे तो 228 के असपास आपको voltage देख रही है जो की ठीक है मेरे यहाँ पर इतने ही voltage आ रही है तो इसके लिए अभ home के मेरे पास एक यही circuit पड़ा हुआ था जिससे मैं testing कर सकता था तो मैंने इसी पर कर लिया आप चाहो तो आप इस wire के across direct भी लगा सकते हो और लेकिन मैं recommend करूंगा एक high value का जो भी k की range में होगा वो आप resistance यूज़ करें ताकि ज़्यादा load ना मिले इस db3 को और यह जा रहा हूँ और मैं एक अपने multimeter की prop भी mains में डालने जा रहा हूँ तो अभी यहाँ पर इसमें current flow होना शुरू हो गया है तो सबसे पहले हम चेक करते हैं कि हमारी mains की line आ रही है तो मैं यहाँ पर test करता हूँ तो हमें यहाँ पर 220 के आसपास voltage दिखनी चाहिए तो 227 के आ आई value का resistance है यह k की range का resistance है यह 220 के का resistance है जिसकी वज़ा से 186 और 187 के बीच में इसके दूसरे terminal पर voltage आ रही है वही voltage अब इस db3 के दूसरे terminal पर आ रही है जो पहला terminal है जो main से connected है तो यहाँ पर हम test करेंगे यहाँ पर भी मुझे 187 दिख रही है अगर इसके दूसरे terminal पर connect करने के बाद हमें voltage दिखती है तो इसका मतलो यह db3 सही है अगर हमें voltage नहीं दिखती है तो that means कि हमारा यह db3 open है which means कि इसका जो junction खराब हो चुका और यह कोई भी conduction नहीं कर रहा है अपना काम नहीं कर रहा है तो चलिए अब test करते हैं अब देखें मैं इसके दूसरे terminal पर जैसे ही multimeter लगा रहा हूँ तो मुझे 164 के असपस voltage दिख रही है जो कि ठीक है क्योंकि इसमें कोई voltage drop भी होता थोड़ा सा क्योंकि आपको पता है कि diode के across voltage drop भी होता है जो कि इस case में भी हो रहा है that means कि हमारा जो db3 है वो सही है अगर हमें यहाँ पे कोई भी voltage नहीं मिलती अगर हमें zero voltage मिलती तो हमें समझ लेना चाहिए कि हमारा यह वाला जो db3 हो खराब हो चेका है इसका junction खराब हो चुका है तो चलिए अब मैं इन props को निकाल देता हूँ तो इस तरीके से हम अपने db3 को check कर सकते हैं आपके किसी भी अगर circuit में लगा हुआ है तो आप उसका एक portion निकाले एक side वाला terminal निकाले और इसको अपनी main supply line से लगा के test कर सकते हैं लेकिन आप ध्यान रखे कि आप इस db3 को series के through check ना करें क्योंकि यह बहुत ही delicate होता है और यह खराब हो सकता है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो db3 को test करने के बारे में उमीद है आपको आज का यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता तो आप इसको like कीजिए share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe भी कीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दिने बाद मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए topic के साथ till then have a great day and always keep smiling